आप सभी का Pareek Institute पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम rpsc 1st grade की physics स्टार्ट करने वाले हैं। आज हम physics में जो मैकेनिक्स वाला पार्ट है, आज हम उसको स्टार्ट करेंगे। देखो, पहले तो हम देखते हैं मैकेनिक्स होती क्या है। मैकेनिक्स होती क्या है पहले हम ये जान लेते हैं। देखो, मैकेनिक्स क्या होती है कि मैकेनिक्स एक physics की एक ऐसी ब्रांच है जिसमें हम किसी स्थान पर, किसी स्थान पर, किसी समय पर, किसी, किसी स्थान पर, किसी समय पर घटित होने वाली घटना का, घटित होने वाली घटना का तार्किक एवं विवेचनात्मक अध्ययन करते हैं। मैकेनिक्स क्या है? मैकेनिक्स भौतिक विज्ञान की एक ऐसी शाखा है जिसके अंतर्गत हम किसी स्थान पर, किसी क्षण या किसी टाइम पर घटित होने वाली घटनाओं के तार्किक और विवेचनात्मक अध्ययन करते हैं, उसे हम मैकेनिक्स कहते हैं। मैकेनिक्स कहते हैं। मैकेनिक्स को हमने दो भागों में बांटा है। मैकेनिक्स को दो भागों में बांटा गया है। पहले हमारे पास है स्टैटिक्स और दूसरे हमारे पास है डायनेमिक्स। स्टैटिक्स को बोलते हैं स्थितिकी और डायनेमिक्स को बोलते हैं गतिकी। ठीक है। मैकेनिक्स में अध्ययन करने के लिए हमें निर्देश तंत्रों का हमें बहुत ज़्यादा उपयोग में आता है, जिसको हम बोलते हैं frame of reference. Frame of reference. अभी हम देखते हैं कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है और इसकी ज़रूरत क्या पड़ी। देखो कि जब भी कोई प्लेस पर कोई भी किसी भी टाइम कोई भी घटना जब घटित होती है तो उसको देखने का जो नज़रिया होता है वो सबका अलग-अलग होता है। कैसे? देखो, जैसे मान लो एक कार है, उस कार में कोई व्यक्ति बैठा है और उसके सामने कोई व्यक्ति, एक अन्य व्यक्ति बैठा है और ये कार जा रही है और यहाँ पर एक कोई अन्य व्यक्ति बैठा है। तो इन सभी के लिए इनकी जो रिलेटिव जो मोशंस है वो सबकी अलग-अलग है। कैसे? जैसे मैं पहले मैं इस व्यक्ति की बात करूं, इसके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करता हूं। मान लो इसके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं तो ये जो कार है, मान लेते हैं इसकी वेलोसिटी v है, तो इस व्यक्ति के लिए ये जो कार है वो v velocity से मूव कर रही है।
ठीक है। और जो अंदर जो व्यक्ति बैठा है, इसके लिए ये जो व्यक्ति है वो भी we velocity से पीछे की ओर मूव कर रहा है, लेकिन जो अंदर बैठा जो व्यक्ति है उसके सामने जो व्यक्ति बैठा है इसके लिए इसका जो वेलोसिटी है वो ज़ीरो होगा, वो कहीं भी मूव नहीं कर रहा। तो इसीलिए हमें कोई भी घटना घटित होने के लिए फिजिक्स में हमें फ्रेम ऑफ रेफरेंस की आवश्यकता होती है। और फ्रेम ऑफ रेफरेंस हम इस प्रकार का लेते हैं जो कि सरल हो और यूज करने में काफ़ी आसान हो। पहले हम ये देख लेते हैं कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है, इसकी डेफिनेशन हम चेक कर लेते हैं। फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है कि किसी भी कण की स्थिति, किसी भी कण की स्थिति को ज्ञात करने के लिए जिस भी तंत्र की आवश्यकता होती है, जिस भी सिस्टम की हमें आवश्यकता होती है, उसे हम निर्देश तंत्र कहते हैं। आपको समझ में आया कि किसी भी कण की स्थिति को ज्ञात करने के लिए जिस तंत्र की हमें आवश्यकता होती है उसे हम निर्देश तंत्र कहते हैं। मैंने एक बात बताई कि निर्देश तंत्र हमेशा यूज करने में आसान और हमें समझने में भी आसान होना चाहिए। अब जो निर्देश तंत्र है वो हमें कुछ जानकारियाँ हमें प्रोवाइड करता है, जिनमें पहले जो पार्ट है, पहले जो बात है वो ये है कि एक निर्देश तंत्र किसी भी जो सदिश होता है, किसी भी सदिश के परिमाण और दिशा की हमें जानकारी देता है। सेकंड थॉट क्या है हमारा कि अगर हम किसी भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस को 180 डिग्री पर हम उसको घुमा दें तो किसी भी सदिश का या फिर किसी भी घटना का जो परिमाण है और जो दिशा है उसमें कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है या उसमें कोई भी फर्क नहीं आता है। अब हम ये देखते हैं कि तीसरी बात यह है कि एक जो निर्देश तंत्र है वो बिंब और प्रतिबिंब, मतलब ऑब्जेक्ट और इसकी जो इमेज है, इन दोनों की भी संपूर्ण जानकारी हमें प्रदान करता है। बिंब और प्रतिबिंब की संपूर्ण जानकारी हमें प्रदान करता है। अब निर्देश तंत्र भी बहुत सारे होते हैं, हमें जो हम मैकेनिक्स में इस्तेमाल करने वाले हैं वो हम करेंगे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम, जिसको हम बोलते हैं कार्तीय निर्देश तंत्र।
कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम। इसमें हम ये इस्तेमाल क्यों करेंगे, क्योंकि इसके अलावा भी आ, हमारे पास बहुत से निर्देश तंत्र होते हैं, जैसे हमारे पास स्फेरिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम हो गया, ये हमारे पास जो सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम हो गया, हम उनका यहाँ पर इस्तेमाल नहीं कर रहे। हम अपनी जो कैलकुलेशन है उनको जितनी ज़्यादा ईजी हो सके उतनी ईजी रखने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम को समझेंगे कि ये क्या होता है और इसमें जो जितनी भी घटनाएं घटित हो रही है उनका क्या रिलेशन होता है, उनके बीच में भी क्या रिलेशन होता है। देखो, वैसे तो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम होता है वो भी दो प्रकार के होते हैं। पहला हमारे पास होता है left handed Cartesian coordinate system और दूसरा हमारे पास होता है right handed Cartesian coordinate system. देखो, लेफ्ट हैंडेड कैसे काम करता है या फिर राइट हैंडेड कैसे काम करता है। पहले हम राइट हैंडेड देख लेते हैं। राइट हैंडेड क्या होता है। जैसे ये मेरा राइट हैंड है और इस राइट हैंड में अगर मैं मेरी जो मिडिल फिंगर है इसको मैं ऊपर की तरफ और मेरी जो इंडेक्स फिंगर है इसको मैं इस आगे की तरफ और थंब को मैं इस दिशा में अगर करूं तो मेरी जो ये इंडेक्स फिंगर है वो अगर एक्स अक्ष को अगर रिप्रेजेंट करती है और ये जो मेरी फिंगर है वो अगर वाई अक्ष को अगर रिप्रेजेंट करती है तो मेरा जो थंब होगा राइट हैंड रूल में ये हमारे जेड कोऑर्डिनेट सिस्टम को जेड कोऑर्डिनेट को रिप्रेजेंट करेगा। तो इसको हम इस प्रकार समझेंगे। जैसे मेरा ये है, इसको मैं कुछ इस प्रकार से कर दूं, थोड़ा घुमा दो इसे, तो देखो क्या होगा कि अगर यह हमारा एक्स एक्सिस है और ये हमारा वाई एक्सिस है तो जेड एक्सिस कहाँ होगा, इसको ऐसे करो, ये हमारा एक्स एक्सिस, ये हमारा वाई एक्सिस ऊपर की तरफ, देखो ऐसे कर लो, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस ऊपर की ओर, तो जेड होगा वो कहाँ आएगा, बाहर की ओर, ये हमारा हो जाएगा। जैसे मान लो मैं पेपर पर पेपर पर बाहर की ओर ड्रॉ नहीं कर सकता तो मैंने इसको इस तरह से ड्रॉ कर दिया है, तो ये हमारा जेड डायरेक्शन हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा मूल बिंदु ओरिजिन। ये जो मैंने बनाया है वो हमारा है right handed Cartesian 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 coordinate system. अब हम बात करते हैं लेफ्ट हैंडेड कोऑर्डिनेट सिस्टम की। तो, तो लेफ्ट हैंडेड में हमारे पास ये हमारा लेफ्ट हैंड है, करना वैसा ही है जैसे हमने राइट हैंड में किया था, इसी प्रकार वापस ये हमारा एक्स, ये हमारा वाई और ये हमारा जेड। अगर मैं इसको कुछ इस प्रकार से बनाऊं, ये हमारा एक्स, ये हमारा वाई, तो देखो कैसे हो गया। देखो मान लो ये हमारा है, इसको अगर मैं उल्टा कर दूं इस प्रकार से, हाथ को घुमा दो, ये हमारा एक्स, ये ऊपर की ओर वाई, तो जेड कहाँ होगा, जेड हमारा होगा अंदर की ओर जेड, और ये हमारा हो गया लेफ्ट कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम। हम जनरली जो यूज करते हैं वो करते हैं हम right Cartesian right handed Cartesian coordinate system, ठीक है।
अब हम न्यूटन के जो नियम है उनके अनुसार भी हम इनको दो अलग-अलग भागों में बांट सकते हैं। वो क्या है, न्यूटन्स लॉ के अनुसार भी इसको दो भागों में बांटेंगे। पहला हमारा होगा जड़त्वीय कार्तीय निर्देश तंत्र, दूसरा हमारा पास होगा अजड़त्वीय कार्तीय निर्देश तंत्र। इसमें अगर तुम आप अगर कार्तीय नियम अगर नहीं लगाना भी चाहो तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको हम सीधा बोल देंगे जड़त्वीय निर्देश तंत्र और दूसरा हमारे पास हो जाएगा अजड़त्वीय निर्देश तंत्र। अब देखो ये होते क्या हैं, पहले हम बात करेंगे जड़त्वीय निर्देश तंत्र के बारे में। तो पहले हम लिखते हैं जड़त्वीय निर्देश तंत्र, इसको हम बोलते हैं इनिशियल कोऑर्डिनेट सिस्टम। ठीक है, देखो जड़त्वीय निर्देश तंत्र क्या होता है कि अगर कोई वस्तु अगर गति कर रही है और उसके ऊपर बाहर से कोई भी फोर्स, एक्सटर्नल फोर्स कार्य नहीं कर रहा है, तो उस स्थिति में हमारा जो निर्देश तंत्र होगा, अगर उसमें भी वह एक नियत वेग से गति करती हुई या फिर अत्वरित अगर में, अ, कण में दिखाई देता है तो उसको हम बोलेंगे जड़त्वीय निर्देश तंत्र। इसको हम और ज़्यादा एक्सपेंड कर लेते हैं और ज़्यादा समझ लेते हैं। मान लेते हैं कि ये हमारा एक का-, एक कोऑर्डिनेट सिस्टम है, ठीक है, ये हमारा एक्स, वाई और जी। इसमें कोई एक कण है, इसके ऊपर बाहर से कोई भी फोर्स कार्य नहीं कर रहा है। मान लेते हैं कि ये v वेग से गतिशील है, बाहर से अगर कोई फोर्स कार्य नहीं कर रहा, इसका मतलब क्या होगा कि इसका जो एक्सेलरेशन है वो हमारा जीरो होगा, ये अत्वरित घटना हमारे पास होगी। हम जानते हैं कि F बराबर क्या होता है, F बराबर होता है ma बराबर जीरो, तो F बराबर हो जाएगा m d r और डी टी का स्क्वायर बराबर जीरो। अगर a बराबर जीरो है, इसका मतलब होगा कि यहाँ पर v जो है वो नियत होगा, या तो नियत होगा या फिर जीरो होगा। तो हम क्या कह सकते हैं कि अगर कोई एक ऐसा फ्रेम जिसकी वेलोसिटी या तो जीरो हो या फिर वो नियत वेग से गतिशील हो, तो वो जड़त्वीय निर्देश तंत्र कहलाता है।
ठीक है, जड़त्वीय निर्देश तंत्र क्या हो गया? ऐसा निर्देश तंत्र जो कि या तो स्थिर अवस्था में हो या फिर नियत वेग से गतिशील हो, तो ऐसे निर्देश तंत्र को हम जड़त्वीय निर्देश तंत्र कहते हैं। ठीक है, जो जड़त्वीय निर्देश तंत्र होते हैं वो न्यूटन के नियमों का पालन करते हैं। इसमें कुछ पॉइंट नोट करने वाली बातें ये हैं कि ये प्रथम और जो द्वितीय नियम है न्यूटन के, उनका पालन करते हैं। दूसरी बात, यह निर्देश तंत्र या तो स्थिर अवस्था में होते हैं या नियत वेग से गतिशील होते हैं। ठीक है, और नियत वेग से गतिशील होने का मतलब क्या है? यह हमेशा एक सरल रेखीय गति करते हैं। ये तीनों पॉइंट आपको याद रखने हैं। अब हम बात करते हैं अजड़त्वीय निर्देश तंत्र की। अजड़त्वीय निर्देश तंत्र क्या होता है? अगर किसी कण पर, मान लो यह हमारा निर्देश तंत्र है एक्स, वाई और जी, यहाँ पर कोई एक कण है, इसके ऊपर भी कोई भी बाह्य बल, एक्सटर्नल फोर्स कार्य नहीं कर रहा है, लेकिन इस निर्देश तंत्र के लिए अगर ये कण अगर एक्सेलरेटेड हमें अगर दिखाई देता है, मतलब ए त्वरण से अगर हमें गतिशील अगर हमें दिखाई देता है जिसका कुछ न कुछ वेलोसिटी होगी, तो ये जो निर्देश तंत्र होगा वो होगा हमारा अजड़त्वीय निर्देश तंत्र। अजड़त्वीय निर्देश तंत्र होते हैं वो त्वरित गति करते हुए सरल रेखा में भी गति कर सकते हैं और ये घूर्णन गति भी कर सकते हैं, ये अप, ये अपनी एक्सिस पे रोटेट भी कर सकते हैं। ठीक है, अब इनमें कुछ पॉइंट है जो नोट करने हमें है। पहली बात तो ये कि इसमें न्यूटन के दोनों नियम काम नहीं करते, न्यूटन के नियम यहाँ पर फॉलो नहीं होते, दोनों के दोनों प्रथम और द्वितीय नियम यहाँ पर फॉलो नहीं होते। दूसरी बात यह है कि इन तंत्रों में हमें कुछ आभासी बल हमें महसूस होते हैं, आभासी बल महसूस होते हैं। आभासी बल कैसे महसूस होगा हम इसके बारे में अगले वीडियो में इसकी जानकारी आपको प्रोवाइड करेंगे। तीसरा, तीसरा पॉइंट ये है कि इन तंत्रों में हमें जो भी जो कण होगा वो हमें त्वरित हमें दिखाई देगा।
जो भी कण होगा वो त्वरित हमें दिखाई देगा। अब आपको आसपास जितने भी वस्तुएं हैं, जो कुछ कुछ वस्तुएं स्थिर अवस्था में होगी, कुछ वस्तुएं तुम्हें गतिशील अवस्था में होगी, तो उनको आपको ऑब्जर्वेशन करना है और आपको बताना है कि किसके रेस्पेक्ट में कौन सा हमारे पास Inertial frame का कार्य करेगा और कौन सा non inertial frame के रूप में कार्य करेगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।